हेलो फ्रेंड्स, मैं एडवोकेट प्रवीण सिंघल और आप देख रहे हैं law wallet. आज हम डिस्कस करने वाले हैं model tenancy act की, जो कि अभी रिसेंटली पास हुआ है। देखेंगे कैसे इसमें दोनों लैंडलॉर्ड और टेनेंट को रिलीफ मिलेगा, क्या प्रोसेस रहेगा और क्या स्टेट्स की पावर होगी और क्या मैक्सिमम टाइम है जिसमें आपको कोर्ट को रिलीफ देना पड़ेगा। चलिए देखते हैं। और अगर आपको इसकी पूरी डिटेल पढ़नी है तो आप हमारी वेबसाइट law wallet पे जा सकते हैं। इसमें प्रॉपर्टी सेक्शन में हमने इस आर्टिकल को डाला है। चलिए देखते हैं model tenancy act कैसे आपके लिए यूजफुल रहेगा। तो अभी आपको मैं बताना चाहूंगा, रिसेंटली कैबिनेट ने model tenancy act को अप्रूव किया है। अब इसमें एम्फेसिस जो है ज्यादा क्लैरिटी लाने की है और सबसे बड़ा क्वेश्चन उठता है कि ये किसके लिए बेनिफिशियल रहेगा, क्या जो एग्जिस्टिंग टेनेंट है उनके लिए भी ये नया कानून एप्लीकेबल रहेगा या जो नई टेनेंसी बन रही है उनके लिए ये कानून एप्लीकेबल रहेगा। तो इसका क्वेश्चन मैं बड़ा क्लियरली बता देता हूं इस आंसर, इस क्वेश्चन का आंसर कि जो नई टेनेंसी होंगी इस दिन के बाद, मतलब जिस दिन ये लॉ इंप्लीमेंट होगा, एनफोर्सेबल होगा, उस दिन के बाद जितने भी नए टेनेंसीज होंगी वो इस लॉ से कवर्ड होंगी। और एक और चीज, ये जो है model tenancy act है, ये, ये आपको मॉडल दे रहा है स्टेट्स को। अब हर स्टेट को अपना क्या करना है, अपना एक लॉ बनाना है। ये एक गाइडलाइन सेंट्रल गवर्नमेंट ने दे दी है, इसके बेसिस पर स्टेट्स को अपने लॉज बनाने हैं। और जो लॉ, जो स्टेट डिसाइड करेगी कि उस पर्टिकुलर, इस पर्टिकुलर लॉ का कब एग्जीक्यूशन होगा, कब से ये एनफोर्सेबल होगा, उस डेट से ये लॉ एनफोर्सेबल हो जाएगा उस पर्टिकुलर स्टेट में। तो हमने आपको इसमें फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन के हिसाब से आपको टेनेंसी एक्ट समझाया कि, कि आपके क्या-क्या इसमें क्वेश्चंस हो सकते हैं। अब एक क्वेश्चन आता है कि model tenancy act india में कहाँ अप्लाई होगा, तो बड़ा क्लियर है इस लॉ में कि सारे अर्बन और रूरल एरियाज में ये अप्लाई होगा, लेकिन ये जो एग्जिस्टिंग टेनेंसीज हैं उनके लिए एप्लीकेबल नहीं होगा। साथ में ही यहाँ पे पूछा, बताया गया है कि क्या एसेंशियल ऑब्लिगेशंस हैं model tenancy act में। तो अगर हम बात करें सिक्योरिटी डिपॉजिट की, तो अगर ये रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी है तो मैक्सिमम दो महीने की सिक्योरिटी ली जा सकती है, और अगर यही कमर्शियल प्रॉपर्टी है तो मैक्सिमम जो सिक्योरिटी डिपॉजिट है वो छह महीने का लिया जा सकता है। ये मैक्सिमम लिमिट है, लेकिन अगर आपका जो एग्रीमेंट है वो इसमें इससे कम जो मंथ्स की सिक्योरिटी को अगर प्रिस्क्राइब करता है तो आपका जो एग्रीमेंट है वो प्रीवेल करेगा। और एक सबसे ज़रूरी बात इसमें है कि कोई भी रेंट एग्रीमेंट के लिए ज़रूरी है कि वो राइटिंग में हो, ठीक है। वर्बल एग्रीमेंट इसमें एनफोर्सेबल नहीं होंगे, तो आपको एक रिटन एग्रीमेंट बनाना है और उसकी दो कॉपीज बनानी पड़ेंगी। दो कॉपीज में एक जो साइन कॉपी है वो लैंडलॉर्ड के पास रहेगी और दूसरी जो साइन कॉपी है वो टेनेंट के पास रहेगी। अब बात करते हैं सब टेनेंसी की। अगर टेनेंट अपने जो टेनेंसी राइट्स है किसी और को दे देता है, असाइन कर देता है, या आगे फर्दर किसी को किराए की प्रॉपर्टी आगे दे देता है जिसे सबलेटिंग बोलते हैं, तो वो अलाउड नहीं है। कब अलाउड नहीं है? किसी भी केस में अलाउड नहीं है, लेकिन सिर्फ एक केस में जहां पर वो पर्टिकुलर टेनेंट अपने लैंडलॉर्ड के साथ एक सप्लीमेंट्री एग्रीमेंट बनाता है राइटिंग में, और जो सप्लीमेंट्री एग्रीमेंट की कॉपी है वो जो आ, इस पर्टिकुलर जुरिस्डिक्शन का जो रेंट कोर्ट होगा, रेंट अथॉरिटी होगी, उसके पास ये सप्लीमेंट्री एग्रीमेंट की कॉपी उन्हें दो महीने के अंदर अंदर, जिस दिन ये सप्लीमेंट्री एग्रीमेंट बना है उसके दो महीने के अंदर अंदर इस अथॉरिटी के पास एग्रीमेंट की कॉपी पहुंचानी होगी, अदरवाइज वो सब टेनेंसी वैलिड नहीं होगी। अब बात करते हैं कि लैंडलॉर्ड की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज होंगी। लैंडलॉर्ड ने टेनेंट को एक हैबिटेबल कंडीशन की प्रॉपर्टी देनी है। अगर वो इनहेबिटेबल नहीं है तो लैंडलॉर्ड की ड्यूटी है कि उस पर्टिकुलर प्रॉपर्टी को वो हैबिटेबल कंडीशन में बनाए। लेकिन अगर लैंडलॉर्ड पंद्रह दिन के अंदर अंदर अगर वो प्रॉपर्टी को हैबिटेबल कंडीशन की नहीं बनाता है तो टेनेंट के पास ये राइट है कि वो उस प्रॉपर्टी के ऊपर खर्चा करे और उस प्रॉपर्टी को हैबिटेबल कंडीशन की बनाए। और अगर जो हैबिटेबल कंडीशन को बनाने में जो भी खर्चा आ रहा है टेनेंट अपने रेंट से उसे काट लेगा। लेकिन इसमें मैक्सिमम एक सीलिंग लिमिट दी है कि 50 परसेंट से ज्यादा का जो का अमाउंट है वो स्पेंड नहीं होना चाहिए on such repairs and maintenance. और साथ में ही लैंडलॉर्ड अगर रेंट नहीं ले रहा है फ्रॉम टेनेंट, तो यहाँ पे टेनेंट की ड्यूटी है कि वो पोस्टल ऑर्डर से या लैंडलॉर्ड को वो पैसा रेंट अथॉरिटी में जमा कराए। ऐसा क्यों बनाया गया है इस प्रोविजन को? अक्सर ये देखा गया है कि जो लैंडलॉर्ड है उसे रेंट नहीं मिलता है, टेनेंट कहता है मैं दे रहा हूं, लेकिन लैंडलॉर्ड हमेशा रिफ्यूज कर देता है। तो इस लॉ में बड़ा क्लियरली इस प्रोविजन दिया है कि अगर लैंडलॉर्ड जो है वो रिफ्यूज कर रहा है रेंट लेने के लिए तो टेनेंट को इसे रेंट अथॉरिटी के पास डिपॉजिट कराना होगा। साथ में ही अगर हम बात करें रिस्पॉन्सिबिलिटीज ऑफ टेनेंट की, तो टेनेंट को कोई भी ऐसा नहीं काम नहीं करना है कि जिससे कि जो प्रेमाइसिस है, जो रेंटेड प्रेमाइसिस है, उसको कोई डैमेज पहुँचे। साथ में ही कोई भी जो नॉर्मल नेचर का एक रिपेयर्स एंड मेंटेनेंस है वो टेनेंट को करने हैं, लेकिन जैसे पेंटिंग हो गया, वाइट वॉश हो गया, इस तरह के जो एक्सपेंसेस हैं वो लैंडलॉर्ड को करने हैं। अब बात करते हैं एविक्शन की, जहाँ पे सबसे ज्यादा डिस्प्यूट्स क्रिएट होते हैं वो है एविक्शन का, जो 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 टेनेंट है वो रेंट पे नहीं कर रहा है। अगर लैंडलॉर्ड की डेथ हो जाती है तो उसके जितने भी राइट्स हैं उनके लीगल हेयर के पास चले जाते हैं और जो एग्रीमेंट एग्जीक्यूट हुआ है वो माना जाएगा टेनेंट और उसके लीगल हेयर्स के बीच में हुआ है। साथ में ही अगर टेनेंट जो है वैकेट करने से प्रॉपर्टी को रिफ्यूज कर देता है तो ऐसे केस में जो लैंडलॉर्ड है उसको जो रेंट डिसाइडेड रेंट है उसका डबल अमाउंट मिलेगा अप टू टू मंथ्स। लेकिन उसके बाद भी अगर जो टेनेंट है वो खाली नहीं करता है दो महीने के तक भी, तो दो महीने के बाद यही अमाउंट फोर टाइम्स हो जाएगा। मींस अगर फाइव थाउजेंड का रेंट है तो फाइव टाइम्स का four times twenty thousand rupees का रेंट मिलेगा टू लैंडलॉर्ड। और अगर मैं बात करूं रिफंड ऑफ एडवांस रेंट की, जो सिक्योरिटी डिपॉजिट है, तो जिस टाइम पर टेनेंट खाली कर रहा है प्रॉपर्टी को, उस टाइम पर रेंट जो एडवांस रेंट है या जिसको हम सिक्योरिटी डिपॉजिट बोलते हैं वो वापस रिफंड करना पड़ेगा लैंडलॉर्ड को। किसको देना पड़ेगा? To tenant. अगर एक लैंडलॉर्ड एडिशनल स्ट्रक्चर बनाना चाहता है अपनी प्रॉपर्टी के ऊपर, तो टेनेंट उसे अगर मना करता है, अलाउ नहीं कर रहा है लैंडलॉर्ड को उस स्ट्रक्चर को बनाने के लिए, तो जो लैंडलॉर्ड है वो रेंट अथॉरिटी को अप्रोच कर सकता है। वो कह सकता है कि मुझे इस प्रॉपर्टी में इंप्रूवमेंट करानी है या इसमें एडिशनल कंस्ट्रक्शन कराना है, और अगर उस कंस्ट्रक्शन के कराने से बिल्डिंग के स्ट्रक्चर की जो स्टेबिलिटी है उसके ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ता है, तो रेंट अथॉरिटी या हम कहें कोर्ट जो है अप्रोप्रिएट कोर्ट, वो क्या करेगी, अपनी डिसीजन लेगी जो उसे डिसीजन ठीक लगता है, और अगर उसमें स्ट्रक्चरल डिसेबिलिटी नहीं आती है तो उस केस में जो लैंडलॉर्ड है उसे अलाउ कर दिया जाएगा कि वो एडिशनल स्ट्रक्चर उस पर्टिकुलर लैंड पर बना सकता है या उस पर्टिकुलर प्रॉपर्टी पर बना सकता है। अब साथ में ही अगर हम बात करें पोजीशन की, तो जो टेनेंट है वो एक महीने का जो नोटिस पर लैंडलॉर्ड को बोल सकता है कि वो प्रॉपर्टी को खाली कर रहा है। एक और जो इंपॉर्टेंट बात इस rent control model rent control act में है कि जो रेंट कंट्रोल रेंट कोर्ट और जो रेंट ट्रिब्यूनल्स बनेंगे उनके ऊपर सीपीसी के जो रूल्स हैं सिविल प्रोसीजर कोड के, वो अप्लाई नहीं करेंगे। यहाँ पर जो रेंट कोर्ट्स हैं, रेंट ट्रिब्यूनल्स हैं, अपने जो प्रिंसिपल्स बनाएँगे on the basis of natural justice, जिसमें कैसे फाइल को फाइल करनी है एप्लीकेशन, किस तरह से नोटिस इशू होंगे, कैसे एफिडेविट इसमें डिपॉजिट कराने हैं, कैसे यहाँ पे एविडेंसेस होंगे और कैसे जो हेयरिंग होगी या डेट फिक्स होगी कैसे होगी, ये सारी चीज़ें रेंट कोर्ट और रेंट ट्रिब्यूनल्स को करनी है। तो नो डाउट इसमें क्या है कि हम जो कोर्ट है उसको बहुत ज़्यादा पेचीदगियों में नहीं जाना पड़ेगा और हम उम्मीद करते हैं कि जो जो टाइम लिमिट इसमें दी गई है, क्या है टाइम लिमिट की, जहाँ पे कोर्ट्स को कहा गया है कि आपको जल्दी से जल्दी इनको जो मैटर्स हैं, जो ऐसे मैटर्स आएंगे उनको डिस्पोज ऑफ करना है और इसमें प्रिस्क्राइब पीरियड दिया गया है सिक्सटी डेज का कि जो मैटर है सिक्सटी डेज के अंदर अंदर डिस्पोज ऑफ होना चाहिए। अगर सच में ही को जो स्टेट्स हैं इस लॉ को डाइल्यूट नहीं करती हैं और इसको ठीक से इम्प्लीमेंट कर देती हैं तो मैं हम लोग उम्मीद कर सकते हैं कि आगे आने वाले दिनों में आप जो अपनी प्रॉपर्टी है टेनेंट को देने से नहीं डरेंगे। और इससे नो डाउट जो जो अनटच इंडस्ट्री है, बहुत सारे लोग क्या करते हैं, अपना घर होता है उनका और वो उसको देना नहीं चाहते अपनी प्रॉपर्टी या घर को किसी को रेंट पर, क्योंकि उन्हें डर लगता है कि जो टेनेंट है अगर खाली नहीं करेगा तो क्या करेंगे। अगर सिक्सटी डेज में आ, आ, ये आ, में सिक्सटी डेज में अगर ऑर्डर आ रहा है तो नो डाउट डरने की जरूरत नहीं होगी और सबको जो भी पार्टीज हैं उन्हें अपना अप्रोप्रिएट जो भी रिलीफ है वो मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, और अगर आपको इसी तरह के लीगल टॉपिक्स के बारे में ज़्यादा इन्फॉर्मेशन चाहिए तो हमारी वेबसाइट को आप विजिट करिए, जहाँ पे डेली हम बहुत सारे आर्टिकल जो लॉ से रिलेटेड आर्टिकल्स हैं, जहाँ से आप अपनी लीगल जो नॉलेज है वो एनहेंस कर सकते हैं, वो देख सकते हैं। जैसे आपकी जो ड्यू डेट्स है जो जीएसटी इनकम टैक्स की या कंपनी लॉ की, वो यहाँ पर मिल जाएंगी आपको, और जीएसटी इनकम टैक्स के प्रोविजन, कंपनी लॉ और ट्रेड सीक्रेट क्या है, इंटरनेशनल ट्रेडमार्क कैसे लिया जाता है, चेक बाउंस के एफएक्यूज, रेंट एग्रीमेंट अगर एक्सपायर हो गया है तो और फिर भी टेनेंट खाली नहीं कर रहा है तो क्या टेनेंट्स के राइट है, किस क्या सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर्स हैं, तो ये सारी डिटेल्स आपको हमारी इस वेबसाइट पर मिल जाएगी। और अगर अभी तक आपने ये वीडियोस लाइक और नहीं किया है और शेयर नहीं किया है तो जल्दी से कर दीजिए और हमारे यूट्यूब चैनल law wallet को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के लिए इतना ही, thank you.